एलेवेरा वेसे तो ठंड़क देने वाले अपनी गुनों के लिए जाना जाता है पर आपको यह नहीं फता होगा कि यह आपकी खुम्सूर्टी के लिए भी उतना ही अच्छा है साथ ही हर मुशन में इसका उपयों किया जा सकता ही एलेवेरा के पत्तों में A, B1, B2, B3, B6, B12, C, E और फोलिक एसे जिसी पोशक्त तो पाये जाते ही एलेवेरा के ऐसे ही अनिकुनों के कारण इसे ब्यूटी प्रोडॉक्स में भी इस्निमाल किया जाता ही स्वास की द्रूश्टी से भी एलेवेरा के पत्तों को प्रकूर्टी की प्रभावशारी जड़ी बुटी माना जाता ही एलेवेरा जेल में एंटी इंफ्लामेटरी रिगुन होते ही इसलिए छोटी मोटी चोट कटे या जले पर या केड़े के काटे पर फस्ट एड की तरह एलेवेरा का इस्तिमाल किया जा सकता ही तो चलिए हम आपको बताते हैं एलेवेरा की सभी चामत कारी गुन खूबसुरत लिप्स के लिए एलेवेरा विटामिन E से बरपूर होता है और इसलिए रुके, कटे और फटे होट के लिए ये बरदान है अपने होटों पर एलेवेरा जेल लगाए और भूल जाए फटे ओट बस इतना ही करना है बाकि कुछ नहीं आप चाहे तो जेल में थोड़ा से जेतुन का तेल या ओली ओल मिलाकर उसे लिप्बाम की तरह भी योज़ दर सकते हैं सुन्दर आखों के लिए अगर आप सुबह फफी और ठकी आखों के साथ उठती है तो एलेवेरा का उपयो इन्हें भी ठीक कर देगा आखों के आज पस जिल लगाना शुरू करें तो ये अंडर आई क्रेम में भी अलेवेरा का इसलिए इस्तिमाल किया जाता है वैक्सिंग की लाली को कहें बैबाई अगर वैक्सिंग ठ्रेडिंग प्लकिंग या चेहरे की बाल निकलने के बाद आपको दाने ये लाल रेशिच हो जाते हैं तो इसे ठीक करने के लिए भी अलेवेरा का उपयो बहुत ही असरदार होता है एंटिक एजिंग को अलेवेरा तोचे के इलस्टिसिती को सुधाता है जिसे फाइन लाइंस जुरियां दाग दबो की समसर नहीं होती है इसके लिए अब अलेवेरा जेल में थोड़ा सा जेतुन का तेल और थोड़ा ओटमिल पावडर मिलाकर पेस्ट बना ले इस पेस्ट तोचा को हैड़ेट करता है और भी बीना जिपचिपाहाद के हैना कमाल और इसलिए तेली और मुहससी त्रवाइट तोचा के लिए चमतकार है सर्दियों में रूखी तोचा की समस्थ्या आम होती है और इसके लिए अलेवेरा का उपयव परफेक्ट इलाज है अलेवेरा जिल को मॉइक्शुराइजर की तरह त्वचा पर मसाज करें और बस हो गया आपका काम इसे आप अपने नाकुनों पर भी लगा सकती है यह उन्हें भी मॉइक्शुराइज कर मजबूत और चमकदार बनाता है दाग दब्ब और मुहासो का खात्मा चेरे की खुब्सूर्ती बनाए रखने के लिए अलेवेरा के फायदा अनेक है अलेवेरा में अंटि-फंगल अंटि-इंफ्लमेटि और अंटि-बैक्ट्रियल प्रपरटीस होती है जिससे इत्वचा की दाग दब्ब्ब और मुहासो से जल्दी बर जाते हैं वह भी बीना दाग या निश्यान छोड़े यह अलेवेरा का एक और अच्छू उपाई भी है मुहासो पर रोज रात सोनी से पहले अलेवेरा जेल लगाले या फिर जेल में कुछ बूदे लिम्बू के रसकी मिलाकर लगा ले संबर्ण का काल गर इनाजी सूर्य के किर्ले हमारे चीहरे की तोचा को नुकसान पूचाते हैं या वह जूश में तोचा को सूर्य की किल्डों के नुकसान से बचाने की सकती होती है और साथ ही इसके अंटी ऑक्सिडेंट्ट को भून chem में नमिकी कमीर, को दूर करते हैं इसलिए जब भी आप दूप में गर से बाहर जाए तो एलेवेरा जूस को अच्छी तरसे अपने चेहरे पर लगा करी जाएं मस्सों की करेक छुट्टी एलेवेरा जेल में रुई को थोड़ी देर डुबो कर रखे ताकि ओ जेल को अच्छी से सूख ले फिर उस रुई को कुछ मिनिट के लिए मस्से पर टेप की मदब से चिपका दे ऐसा नियमित करने से कुछ हपतो बाद मस्से अपने आप गिर करते हैं और एक एसेचेंट की तरह काम करता है जो पोस को टाइट करने में मददगार होता है कि एलेवेरा जेल में थोड़ी शक्कर और नीमू का रस मिलाकर स्क्रब तैयार कर ले एडेट स्किन को निकालने के साथ ही तोचा को हाइड्रेट भी करेगा और आपको मिलेगी नर्म मुलायन और साफ तोचा इसके अलवा एलेवेरा के रस में नादिल का थोड़ा से तेर मिलाकर खोनी गुटने और एडियों पर कुछ देर लगाने से इन जगों का कालापन भी तूर हो जाता है बालों के लिए एलेवेरा एलेवेरा को दुरूत कुमारी भी कहा जाता है इसमें मौजुद हों बालों को घना वो खूबसूरत बनाते है यह बालों की जड़ों की पीयत संतुलन बनाए रखने में मदद करता है एलेवेरा बालों का जन्ना रोगता है और बालों की बनाएगा ही जेल को सीधा ही अपनी सीर वह बालों में लगाकर अच्छे से महसाच करें और कुछ देर बार बाल दो ले आप चाहे तो इसे लीव-इन कंडिशनर या स्टाइलिंग क्रीम की तर अभी इसके मल कर सकती है अलेवेरा की दो पतिये को जेल लिकाल ले अब इसमें अधिनी बुकार रस मिलाई और इसे अच्छे से फेट ले भलके के लिए बालों पर इसे एपलाई करें इसके बाद गर्म तोले से 15-20 मिन के लिए बालों को लपिट ले उसके बाद हलके गर्म पानी और शांपू से बाल दोले ऐस हफते में एक बार करने से बाल घने मुला इसे कीवल पांच प्रजाति हैं हमारे स्वास के लिए गुनकारी है ऐलोवेरा का इस दिमान एक पोज्टिफ आहर के रुप में भी किया जाता है मिन्रस और वीटामिन से बरिपूर ऐलोवेरा स्वास के लिए भी काफी फायदे मंद होता है यह कहीं तरह से स्वास्त को ला पहुंचाता है यह खून की कमी को दूर करता है तता शरीर की रोग प्रतिरोदक्षमता को बढ़ाता है नियमित रूप से एलोवेरा जूस पीनी से शरीर में एनर्जी मने दती है एलोवेरा जूस के नियमित इस्तिमाल से वर्जन भी घटता है एलोवेरा का जूस पीनी से सिर्दत की समस्या से भी चुटकारा मिलता है बच्चों को सर्दी सुकंत या खासी होने पर पांच ग्राम ताज एलवेरा जूस में शहद मिला कर दे इसी बच्चों की सर्दी खासी दूर होती है कि एलर्जी दूर भगाता है एलवेरा गर्मियों में उक्सव धूप से एसी वह एसी से दूप में निकलने पर तोचा संब्दित कई तरह की एलर्जी हो जाती है इनसी होने वाली खुजली जलन वर रैशेच को दूर करने के लिए एक कारगर उपा है एलवेरा का जेल खुज जली और एलर्जी से तुरंत रहात मिलती है इसके अलावा एलवेरा जेल में एंटी इंफ्लामेटरी गुन होते है इसलिए चोटी मूटी चोट कटे या जले पर या किडे के काटने पर फस्ट एड़ की तरह एलवेरा का इस्तिमाल किया जा सकता है एलवेरा के नुक्सान आपको जानकर हैरानी होगी मगर और शिदिये गुण रखने बाला यही एलवेरा फाइदे के साथ शरील को कही तरह के नुक्सान भी पहुचाता है एलवेरा में मुझत लैक्सिट्यू के कारण आपको कही तरह की परिशानियों का सामना करना पर चकता है एलवेरा जूस ल दोवाईयों के साथ लेने पर अपकी सेहत पर असर पड़ सकता है एलवेरा का रोजाना सेवन अपकी ब्लेड ट्रेशर को कम कर सकता है हाई वीपी से परिशान लोगों के लिए इसका सेवन अच्छा है लेकिन लोग ब्लेड ट्रेशर के मरिज्यों के लिए यह परिशानी क उन्हें भी ऐलोवेरा या एलोवेरा जूस से सेवन से बचना चाहिए रोजाना इसके सेवन से दिल की धड़कन अनिमित होने के साथ शरीड में कमज़ोर हुसक्ति हैं ऐलोवेरा का ज़रूज से ज्यादा सेवन करने पर हो सकती हैं एलवेरा जूस में मौझूद लेटेक्स हमारी मास पीश्यों को कमज़र कर सकता है इसलिए इसका सेवन करने से पेले डॉक्टर की सलाँ ज़रूर ले ले गढ़ पोती महिलाओं को भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी सेवन से उनका गढ़ बाशे संकुचित हो हो सकता है जिससे गर्ण में पर रहे बच्चे के जन में दिक्कत हो सकती है अलुवेरा की प्रड़क्स पतन जली अलुवेरा जेल कटने चिनने जल जाने या कीड़े के काट लेने में लंबे समय से ही अलुवेरा के एपोदे को दवा की तोरपन लगाया जाता है इसकीन हिमालय हर्बल मौश्चराइजिव एलेवेरा फेस वाश हिमालय हर्बल का यह मौश्चराइजव एलेवेरा फेस वाश नकिवल आपकी तोचा को साफ करता है बल्कि तोचा के पोर्स को बंद करने में साइक होता है यह आपकी तोचा को हाइडरेट करता है और इसे जिल यह मसाज क्रीम आपकी तोचा में फ्रेशने इसलाती है इसमें में दल होता है इसलिए इसे कम मात्रा में ही लगाए यह तोचा कि गवराईये में जाकर उसे मौश्राइज करता है इसमें एंटिसेप्टिक गून भी शामिल है जो कटने या छिलने में असरदार है एलवेरा से संबंदित सवाल जवाब क्या मैं राद बर के लिए एलवेरा अपने चेरे पर लगा कर छोड़ सकती हूं अगर आपकी स्किन स्वाफ्ट और सेंसिट्यू है तो हम यहीं सलात देंगे कि एलवेरा जेल को राद पर चेरे पर लगा कर कतई न छोड़े बही जिनकी इसकी नॉर्मल या फिर हाड है वो इसके उलट राद बर एलवेरा जिल लगा कर सो सकते हैं फिर भी हम यहीं कहेंगे कि ऐसा रोज राद न करें क्या एलवेरा चेरे के रंग को गोरा बनाता है एलवेरा जिल ओल फ्री हाइड्रेशिन प्रदान करने में मदद करता है यह आपकी तुच्छा के रंग को सही बनाए रखने में मदद कर सकता है लेकिन रंग को गोरा नहीं बना सकता एलवेरा अपकी तुच्छा को ग्लोइ सकता है जिन लोगों के हातों चेहरें और शरीर के अन्नस्थानों पर काले दब्बे हैं वे ऐलोएरा की मदद से इसका इलाज कर सकते हैं यह वोज जगह पर काले धब्बों को बढ़ने नहीं देगा और स्कीन को फ्रेश वह ब्लोइंग बनाएगा